Audio Jungle.
Hi friends, आपका मेरे चैनल Hoomcook पे एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं राखी स्पेशल कुछ यमी सी मिठाई। ये बनाने के लिए मैंने फ्रेंड्स, ये जो मैं आपको कटोरी दिखा रही हूँ, ये कटोरी के नाप से मैंने कम से कम तीन कटोरी शक्कर ली है, दो कटोरी बेसन लिया है और एक कटोरी मावा लिया है और एक कटोरी ही मैंने घी लिया है। आप कोई भी एक कटोरी या कप मेज़रमेंट के लिए ले सकते हैं और आप उसी के हिसाब से मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने एक कटोरी घी को एक कढ़ाई के अंदर गरम करने के लिए रख दिया है और उसके अंदर फिर मैंने जो बेसन दिखाया था आपको, दो कटोरी बेसन वो डाल दिया है और अब मैं बेसन को अच्छी तरह से सेक रही हूँ या भून रही हूँ कह सकते हैं। आप देख सकते हैं बेसन सेकना स्टार्ट हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें। ये फटाफट सा बन जाता है, इसको बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। देखिए अब बेसन भुनना स्टार्ट हो रहा है, धीरे धीरे ये भुनता जा रहा है, इसके अंदर कितने अच्छे बबल्स बनते जा रहे हैं और ये फिर ये धीरे धीरे अच्छे से उफनने लगा है, फूलने लगा है। आप देख सकते हैं घी के अंदर बेसन कितनी अच्छी तरह से भून रहा है। देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है और इसके अंदर खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर अच्छा डार्क हो चुका है। अगर आपको थोड़ा लाइट कलर चाहिए तो आप लाइट कलर में भी निकाल सकते हैं, बट मुझे सिकाई थोड़ी अच्छी लगती है इसलिए मैंने इसको अच्छा डार्क करा है। फिर हमने इसके अंदर मावा डाला है, जो मैंने आपको मावा दिखाया था, जो मैंने आपको कटोरी दिखाई है फ्रेंड्स, मैंने वही एक कटोरी मावा लिया है इसके अंदर और उसको भी मैंने बेसन के अंदर डाल दिया है। अब वो भी बेसन के साथ ही हम भून लेंगे। और उसके बाद में मैंने इसकी चाशनी की तैयारी के लिए एक कटोरी, जो मैंने आपको कटोरी दिखाई थी वही वाली एक कटोरी पानी डाला है। एक कढ़ाई में अलग से मैंने एक बर्तन रखा है और उसके अंदर ये मैंने करीब तीन कटोरी शक्कर ली फ्रेंड, जो मैं आपको कटोरी दिखा रही हूँ। और यही यही कट यही शक्कर मैं चाशनी के लिए इसमें डाल दूँगी। हमें बेसन की जो बर्फ़ी है उसकी चाशनी थोड़ी सी टाइट बनानी पड़ती है, क्योंकि ये अगर पतली बनाएंगे तो जो बर्फ़ी है वो गीली रह जाएगी और फिर उठाने में खाने में वो सब बिखरेगी, अच्छी नहीं लगेगी। तो इसकी अगर हम चाशनी टाइट बनाएंगे तो हमारी बर्फ़ी भी थोड़ी सी अच्छी कड़क और सॉफ्ट बनेगी। आप देख सकते हैं मैं इसकी चाशनी बना रही हूँ। इसकी चाशनी बनने लग गई है, ये पकने लग गई है। अब देखिए धीरे धीरे गट्ठी भी होने लग गई है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें।
अब मैंने इसके अंदर इलायची पाउडर डाला है, मैंने करीब एक चम्मच इलायची पाउडर डाला है फ्रेंड्स। उसके बाद में मैं इसके अंदर थोड़ा सा लाल कलर डालूँगी, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे डाल सकते हैं, चाहे अवॉइड कर सकते हैं, बट मैंने थोड़ा सा लाल कलर डाला है, करीब एक चम्मच, जिसे मैंने पहले ही एक कटोरी के अंदर घोल के रख लिया था। आप देख सकते हैं अब मैं इसको हिला रही हूँ। आप देखिए इसका कलर भी कितना बढ़िया हो गया है और ये कितने अच्छे से मिक्स हो चुकी है। मैंने गैस नहीं चालू करी फ्रेंड्स, मैंने इसको सिर्फ गैस के ऊपर ऐसे ही रख रखा है। फिर इसके अंदर हम धीरे धीरे चाशनी डालना स्टार्ट करेंगे और हिलाना स्टार्ट करेंगे। आप देखिए मैंने इसके अंदर चाशनी डालना स्टार्ट कर दी है। हमें सारी चाशनी एक साथ नहीं डालनी फ्रेंड्स, हमें चाशनी धीरे धीरे डालनी है और जैसे जैसे हमें चाशनी लगे क्वांटिटी के हिसाब से डालते जाना है। अगर आपकी चाशनी ज़्यादा हो तो आप बचा के रख भी सकते हैं, क्योंकि अगर आपने सारी चाशनी डाल दी और ये बहुत गट्ठा हो गया, कड़क हो गया, तो फिर वो अच्छा नहीं लगेगा खाने में। इसलिए चाशनी हम धीरे धीरे ही डालेंगे फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हैं चाशनी इसके अंदर कितनी अच्छे से हो गई है और ये कढ़ाई में से धीरे धीरे अपने आप ही निकलना भी स्टार्ट हो गया है। ये बिल्कुल एक जैसा हो गया है। अब मैंने एक थाल, एक प्लेट के अंदर मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है और उसके अंदर मैंने ये जो हमारा मिक्सचर था उसको डाल दिया है, बेसन का जो ये था। ये अभी आपको थोड़ा पतला लग रहा है, बट हम इसे एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रखेंगे फ्रेंड्स, और ये एक घंटे में बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। ये आप देखिए कितना बढ़िया हो गया, ये एक घंटे में कितनी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। अब इसके ऊपर हमने ड्राई फ्रूट और जो चांदी की वर्क आती है उससे हमने इसको डेकोरेट कर लिया है। आप चाहें तो इसे नॉर्मल ड्राई फ्रूट से भी डेकोरेट कर सकते हैं, नॉर्मल चांदी की वर्क से भी कर सकते हैं, या विदाउट डेकोरेट के भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने इसको कट करना स्टार्ट कर लिया है फ्रेंड्स। मैं कोई भी मिठाई हमेशा मैं कोई भी मिठाई हमेशा चक्कू के ऊपर, जो ये हमारा नाइफ़ है, इसके ऊपर हल्का सा तेल लगाकर ही कट करती हूँ ताकि इसके ऊपर मिठाई चिपके नहीं। आप भी ऐसे ही कट कर सकते हैं या प्लेन कट कर सकते हैं। अब आप देखिए ये धीरे धीरे निकल भी रही है और ये कितनी बढ़िया दिख रही है, लग रही है ना बिल्कुल एकदम हलवाई जैसी। और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। आप देखिए फ्रेंड्स ये कैसी लग रही है और प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए फ्रेंड्स आपको ये मेरी मिठाई कैसी लगी। अगर आपको मेरी मिठाई अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये कितनी बढ़िया लग रही है, बिल्कुल हलवाई जैसी, बाज़ार जैसी। आप प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए आपको मेरी मिठाई कैसी लगी। अगर आपको मेरी मिठाई अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।
ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है और ये दिखने में तो आप देख ही सकते हैं कितनी बढ़िया और कितनी यम्मी लग रही है। और इसमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट भी हमने यूज़ नहीं करे, नॉर्मल बेसन, शक्कर और मावा ऑप्शनल है फ्रेंड्स। अगर आपके पास मावा नहीं हो तो आप मिल्क पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं और मिल्क पाउडर भी नहीं हो तो आप उसे अवॉइड भी कर सकते हैं। उसकी जगह आप थोड़ा सा रवा या हम सूजी बोलते हैं उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप मुझे प्लीज़ कमेंट में बताइए आपको ये कैसी लगी है। देखिए आप, मैंने आपको इसको तोड़ के भी दिखाई है, ये बिल्कुल हलवाई जैसी लग रही है ना। Thank you for watching my.